हेलो फ्रेंड, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का स्ट्रीट ट्वेल्व चैनल में। सो फ्रेंड, आज हम लेकर आए हैं RRB NTPC exam के लिए, जिसका मॉडल पेपर है साइंस पे आधारित। इसमें टॉप क्वेश्चन शामिल किए गए हैं। आपके rrc group D के लिए भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है, साथ में ssc10+2 के लिए भी काफ़ी इम्पोर्टेंट होने वाली है ये वीडियो। सो फ्रेंड, वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें हमने शामिल किए हैं। चलिए शुरू करते हैं आज के पहला question friend. So friend, first question है, नींबू का सिट्स कैंकर रोग किससे होता है? सो फ्रेंड, यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी जीवाणु से। ठीक है, नींबू में जो सिट्स कैंकर रोग होता है वो जीवाणु की वजह से होता है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैंकी टॉप रोग किस पौधे से संबंधित है? काफी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछे जाते हैं परीक्षा में रोग से संबंधित क्वेश्चन। सो फ्रेंड, यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी यानी केला से। ठीक है, बैंकी टॉप रोग केला से संबंधित है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, चाय में लाल रस्ट रोग किसके कारण होता है? सो फ्रेंड, यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी यानी हरे शैवाल की वजह से। ठीक है, चाय में लाल रस्ट रोग हरे शैवाल की वजह से होता है। काफी इंपॉर्टेंट, आप नोट भी करते चलिएगा friend. So friend, next question है, पादप रोगों के लिए सबसे ज्यादा उत्तरदायी कौन है? सो फ्रेंड, यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए यानी कवक। ठीक है, कवक पादप रोगों के लिए सबसे ज्यादा उत्तरदायी है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, फसलों को कीट की कौन सी अवस्था अधिक हानि पहुंचाती है? सो फ्रेंड, यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी यानी कैटरपिलर की अवस्था फसलों को अधिक हानि पहुंचाती है। ठीक है, कीट में कैटरपिलर की अवस्था फसलों को काफी नुकसान पहुंचाती है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अग्नि नीरजा रोग किससे संबंधित है? काफी इंपॉर्टेंट फ्रेंड। सो फ्रेंड, यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी यानी सेब से। ठीक है, अग्नि नीरजा रोग किससे संबंधित है? आपके सेब से। ओके, काफी इंपॉर्टेंट, आप नोट भी करते चलिएगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से टिक्का रोग किससे संबंधित है? सो फ्रेंड, राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए यानी मूंगफली से। ठीक है, टिक्का रोग आपके मूंगफली से संबंधित है। अगला प्रश्न देखते हैं, लेट ब्लाइट रोग किस पौधे से संबंधित है?
सो फ्रेंड राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी आलू से, ठीक है, लेट ब्लाइट रोग आलू से संबंधित है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पारिस्थितिकी तंत्र का शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया था? सो फ्रेंड राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी ए जी टॉन्सले ने इस शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी श्रृंखला में प्राथमिक उपभोक्ता होता है? सो फ्रेंड राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी शाकाहारी, ठीक है, प्राथमिक उपभोक्ता क्या है, वो शाकाहारी होता है। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से पारितंत्र का अजीवीय घटक कौन सा है? सो फ्रेंड यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी यानी जल। जल क्या है, ये किसी भी परितंत्र का अजीवीय घटक है। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सौर ऊर्जा का सबसे बड़ा उपयोगकर्ता कौन है? सो फ्रेंड राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी यानी हरे पौधे, ठीक है, हरे पौधे सौर ऊर्जा का सबसे ज्यादा यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊर्जा के किस रूप में प्रदूषण की समस्या नहीं होती? सो फ्रेंड राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी यानी सौर ऊर्जा के रूप में हम यूज करें तो उसमें प्रदूषण की समस्या नहीं होती। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन जैव अक्षयकारी प्रदूषक है? सो फ्रेंड राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी यानी सभी प्लास्टिक, डीडीटी एवं पारा, ये तीनों जैव अक्षयकारी प्रदूषक हैं। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, जेरेंटोलॉजी निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? सभी रिपीटेड क्वेश्चन है एनटीपीसी एग्जाम के। सो फ्रेंड यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी यानी जीर्णता का, ठीक है, जेरेंटोलॉजी जीर्णता। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में ग्लाइकोजन का संचय किस अंग में होता है? सो फ्रेंड राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए यानी यकृत में, ठीक है, यकृत में ग्लाइकोजन का संचय होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से हेंसन रोग का अन्य नाम क्या है? सो फ्रेंड राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी यानी कुष्ठ। कुष्ठ रोग को हम हेंसन रोग के नाम से भी जानते हैं। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मछलियों में श्वसन क्रिया किसके द्वारा होती है?
सो फ्रेंड राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी गिल्स के द्वारा होती है। ठीक है, मछलियां श्वसन गिल्स के द्वारा करती हैं। अगला प्रश्न है, लैंगरहैंस के द्वीप जिसमें इंसुलिन स्रावित होता है कहाँ स्थित होता है? सो फ्रेंड राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए यानी अग्नाशय में। ठीक है, इंसुलिन जहां से निकलता वो अग्नाशय में स्थापित होता है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, घोंसला बनाने वाला एकमात्र सांप कौन सा है? सो फ्रेंड राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी नागराज एकमात्र सांप है जो घोंसला बनाकर रहता है। सो फ्रेंड उम्मीद करता हूँ ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। सो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना एवं ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Okay thanks, bye, best of luck, thank you.